नवस्कार दोस्तों हमने इससे प्रिवेस्ट वीडियो के अंदर डी ट्री प्लेस्ट भी कि वेकेंसी नोटिफिकेशन कि पर डिसकस किया था जिसकी मैं जो जहां रखने वाले पॉइंट है वो यह है कि 4 जून 2021 से फोर्म स्टार्ट हो जाएंगे और 3 जुलाई 2021 को इसकी लास्ट रहेगी फोर्म बढ़ने की तो इससे पहले पहले आप सभी डी ट्रीपलेस्ट वी की ओफिशिल वेबसाइट पर जाके ओनलाइन प्लीज अप्लिकेशन फोर्म सब्मिट कर दें कि आज का जो विशह है इस पर हम बात करने का है वो है क्वालिफिकेशन का तो इसकी जो क्वालिफिकेशन है उन्हें सबसे पहले आती एजुकेशन क्वालिफिकेशन एजुकेशन क्वालिफिकेशन के अंदर आप सबसे बेस्ट इसमें रहता है कि अगर आप ओनर्स से पढ़ाई किया आपने बीए ओनर्स समद्धित सब्जेक्ट में अगर आपने बीए ओनर्स किया है तो आप इस फोरम के लिए पहले इलिजिबिलिटी आप पूरी करते हैं अगर आपने बीए ओनर्स नहीं किया है तो भी कोई गभराने की दूर्ने की जूर्त नहीं है अगर आपने बीए किया है मलग सिंपल ज से जाती है वह कंडिशन है आपको सम्मद्धित सब्जेक्ट में 45 परसेंट मार्स लाने अनुवारिय हो जाते हैं उसके बाद आपको बीड करना होता है बीड के बाद में एक आपको सी टैट का एक्जाम होता है वह क्वालिफाइब करना होता है फिर आपकी के सन डीट प्लेस भी टीजीटी जिसके हम बात करें टीजीटी ट्रेंड ग्रेजवर्ट टीचर्स उसके लिए वह इलिजीबल हो जाता है उससे अगली क्वालिफिक्वेक्वेशन आती है इसमें एज का जो एज क्राइट एरिया है तो कोई भी जर्नल का इंडेगरी का इं जिसकी मैक्सिम 32 एर्स ओल्ड हो कि वह अपलाई कर सकता है प्लस इसमें एज रिलेक्सेशन भी है कि जो एज पर रूल अब जिस करें में आते हैं आप ओनलाइन जब फॉर्म सब्मिट करेंगे तो वहाँ जो अप्षिन आएगा जिस क्रेगरी का तो समभंधित क्रेगरी का एटमेटिक उसमें और सब्समीट करोगे आपके जितना इस रिलेक्स से मिलना होगा उसमें मिल जाएगा फिर अगला होती है तो इसके examination trip होती रूप हो यह होती है तिये वह कुंद रुपहर है इसकी एग्जामेन सी तोह हती है और फी एग्जमिंशन भी है कि एक्जम्टेट कौन कौने जिसे फीज में अपलाई देना नहीं है वो है ओमैन कंडिटेट सभी महिलाओं को इससे एक्जम्टेट किया गया है फीज आपको नहीं सब्मिट करनी और जो भी सब्सक्राइब करने की जरुक नहीं है और सबसे लास्ट और सबसे इंपोर्टेंट जो क्यूशन है वह होता है कि इसमें एक्जामिनेशन सेंटर्स कहां का होगे सेंटर्स की बात हम बता देते हैं कि सेंटर इसमें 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 एक्जाम दे सकते हैं तो दुबार मैं पर रिपीट कर दाते हैं मोटे मोटे बाते हैं कि नोटिफिक्स जारे हो चुका डिटर्स पी का जिसकी चार जून से एक्जामनेशन फोर्म बरने स्टार्ट हो जाएंगे डिटर्स भी की ओफिशल वेब साइट पर है तीन जुलाई इसकी लास्ट रहेगी बी ओनर्स या बीए पास है तो मिनीमम फोटिफाइब परसेंट सब्जेक्ट संबन्दी सब्जेक्ट में आने चाहिए उसको प्लेट होना चाहिए फिर सीट होना चाहिए 32 यह ओल्ड होना चाहिए मैक्सिमम और एज रिलेक्सेशन इस पर रूल है उसमें एक्जामने से फिस एंडर्ड रूपर रहेगी और ओमन करेंडेट सीस्ट केंडेट पीड़लोडी और एक सर्विसमें को इसमें एक्जाम्शन दिया गया है और सेंट्रिस का दिल्ली एंच्यार में ही रहेगा इससे भार नहीं होगा और जो आदमी दिल्ली में रहता है और दिल्ली में रहना चाहता है दिल्ली में आज इवर नोकरी करन जाता है तो उसके लिए सब से अच्छाale option हो में से यह एक option है जी जान से इसकी आप तयारी करें इस समद्ध में हम आपके लिए डे बाई डे उचित सामगरी उपलब करवाते रहेंगे इसलिए आप हम हमारे से जुड़े रहें धन्यवाद जैहिन जैवारत